हलो एप्रिवन मैं हूँ डॉक्टर शिक्खा और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चानल पे ठंडियों में लोगों में जो सबसे कॉमन समस्या पाई जाती है वो है ड्राइ स्किन की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राइ स्किन के इलाज के बारे में होमियोपेतिकली इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं और कुछ डे टुडे टिप्स जिसे फॉलो करके आप इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं ऐसी और वीडियो के लिए मेरे एक चानल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भोलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं थंडियों में जो सद हवाएं होती है उनमें हुमिडिटी की बहुत जादा कमी होती है और इसका सीधे सीधे असर जो है आपकी स्किन के उपर पड़ता है इससे जो स्किन का मॉइस्ट्र होता है वो खोने लग जाता है स्किन बहुत जादा रूखी हो जाती है और स्केली हो कई बार ड्राइनस जो होती इतनी जादा होती है कि उन में क्रैक्स भी पढ़ जाते हैं और उन क्रैक्स से कई बार ब्लीडिंग होने लग जाती हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ टिप्स की जिसे आप डे टू डे फॉलो करके अपनी प्रॉब्लम भू सॉल्व कर सकते हैं सबसे पहला टिप है कि आप जब भी ना है तो हमेशा लूप फॉर्म वाटर यानि की गुंगुने पानी काही इस्तिमाल करें पानी ना जादा ठंडा होना चाहिए और ना जादा गरम होना चाहिए और पानी में आप जादा देर तक ना रहें अपना नहाना जो है वो आप मैक्सिमम 5-10 मिनिट्स में कर लीजिए सेकंड टिप है कि थंडियों में आम तोर पे बहुत कम प्यास लगती है जिसके वज़े से लोग पानी भी नहीं पीते हैं जादा और ये कारण होता है ड्राइ स्किन का तो आप कोशिश करिए कि एक दिन में 2-3 लीटर जो है पानी जरूर पीजिए ये पानी जो है आप ग् अपनी स्किन में आप्लाई कीजिए सबसे अच्छा आइल जो माना गया है जो सबसे अच्छा अब्सरुब होता है आपकी बॉडी में वह कोकवनेट ओल तो इस कोकवनेट ओल को आप अपने पूरे शरीर में अपलाई कीजिए तुरन तहाने के बाद इस से क्या होगा कि आ और पूरे दिन भर आपके स्किन जो ह грror नहीं लगेगी अगर आपकी एडियों में क्राइक्स हैं रात को सोते टाइम एडियों में क्राइनी वुख गलडा से वॉचे दिस वहां पी एसे अलू इंग करें लगण में थे तो आप गलफ्स पहन के रात को सो जाएं ऐसे कुछ दिनों तक अगर आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि कुछ दिनों में काफी अच्छा असर हो जाएगा आपके एरियों पे और हातों के क्रैक्स पर और वह सॉफ्ट हो जाएंगी अगले टिप है अगर आपकी सकते हैं ऐसे अगर आप कुछ दिन तक करेंगे तो फिर आपको डिफ्रेंस जो है वो कुछ दिनों में नजर आ जाएगा आपके लिप्स जो है वो मॉइस्ट रहेंगी इसके अलावा आप जब भी स्वेटर या फिर कोई भी गरम कपड़ा वुलन कपड़ा पहनते हैं तो अंदर एक पतला सा कॉटन का टी शिर्ट या फिर कुछ भी है वो जरूर डाले डायरेक्ट वुलन क्लोथ को अपने स्किन के कॉंटाक में नाले क्योंकि इससे जो है एरिटेशन हो सकती है और आपकी स्किन में इचिंग हो सकती है अगर आप रूम हीटर का यूज करते हैं तो फिर ध्यान रखें कि उसमें आप जादा देर तक ना बैठें क्योंकि जादा देर तक रूम हीटर में बैठने से भी आपकी स्किन जो है वह बहुत जादा ड्राइ हो जाती है और उसके वज़े से बहुत जादा खुजली होने लगती है पुरे शरीर में अब बात करते है आप पेशिंट की स्किन जू है वबहुत जादा ड्रै होने लग जाती है और अर ख fij़त शादा चाध और पैरो की स्किन होती है और उनमें बहुत जादा deep cracks पढर टीड बार बीडिंग हो जाती है तो इस केस में आप पेट्रोलियम 30 ले सकते हैं इसकी आपने चाचार इन में जो skin होती है बहुत जादा dry होती है, dryness की वज़े से उने इतनी जादा itching होती है कि वो खुद को रोक नहीं पाते हैं itching के लिए और itching करते करते उन में burning sensation जो है वो जलन सी लगने लगती है उनको skin के ऊपर ये जो itching है खुजली है ये रात के समय उनको जादा होती है और गर्मी से जादा बढ़ जाती है खुजली की दिक्कत इनकी जो skin होती है वो दिखने में बहुत जादा unhealthy लगती है, dirty लगती है और उनहीं नहाना जो है बिल्कुल पसंद नहीं होता है तो ऐसे patients जो है, sulphur 30 ले सकते हैं इनकी आपने चाचार भूंदे लेनी है तीन बार दिन में अगली medicine है graphitis 30 तो इसमें जो patient के skin होती है बहुत जादा hard होती है, rough होती है, dry होती है इसके साथ उनको जरा से भी कोई injury हो जाती है तो वहाँ पर पस आना शुरू हो जाता है और जादा तर यह देखा जाता है इन patients में जो उनके mouth है, lips है, वहाँ पर mouth के असपास cracks देखे जा सकते हैं, dryness देखी जा सकती है और जो अंगूठे होते हैं पैर के उनके बीच में भी dryness होती है, तो इस case में आप यह medicine ले सकते हैं, graphitis 30 इसकी आपने चार-चार बुन्दे दिन में तीन बार लेनी है अगली medicine है, alumina 30, alumina 30 में अगर आपकी skin जो है वह बहुत जादा dry है, उसके वज़े से आपको बहुत जादा itching होती है, और itching इतनी होती है कि आप से control नहीं होता और कई बार itching करते करते वहाँ पर bleeding हो जाती है, और आपकी skin की condition होती है, बहुत जादा painful हो जाती है, तो इस case में alumina 30 दे सकते हैं इसके साथ साथ अगर आप bed पर बहुत देर तक blanket के अंदर रहते हैं, तो इसकी गर्मी के वज़े से बहुत जादा itching बढ़ जाती है और इसके साथ साथ जो आपकी हातों की उंगलिया होती है, वहाँ पर जो skin होती है, बहुत जादा ठोस होती है, hard होती है, और साथी जो आपकी nails होते हैं, वो बहुत जादा brittle हो जाते हैं, easily तूट जाते हैं तो इस case में आप alumina 30 दे सकते हैं, इसकी आपने 4-4 बूंदे दिन में 3 बार लेनी है, तो winters में आप ये छोटी छोटी tips जो हैं, फॉलो करके और ये homeopathic medicines लेके आपने इस समस्या को solve कर सकते हैं, इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में और informative content के स तil then good bye, stay healthy, stay aware.